बच्चों के छोटे छोटे हाथों को, बच्चों के छोटे छोटे हाथों को चांद सितारे छूने दो, चार किताबें पढ़कर वे हमसे भी बड़े बन जाएंगे, हमसे भी बड़े बन जाएंगे। प्यारे बच्चों सुप्रभात। आज हम क्लास सेवेंथ के टॉपिक हम पंछी उन्मुक्त गगन के कविता की बात करेंगे, जिसके कवि हैं शिवमंगल सिंह सुमन जी। सबसे पहले बात करते हैं बच्चों कवि परिचय की। कवि शिवमंगल सिंह सुमन जी का जन्म 5 अगस्त 1915 ईस्वी को झगरपुर उन्नाव उत्तर प्रदेश में हुआ था और 27 नवंबर 2002 ईस्वी को ये भगवान के प्यारे हो गए, इनका निधन हो गया। हिल्लोल, मिट्टी की बारात, वाणी की व्यथा, प्रलय सृजन इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। साहित्य अकादमी पुरस्कार, भारत भारती पुरस्कार इनको प्राप्त हुए इनकी रचनाओं के लिए। अब बात करते हैं हम पंछी उन्मुक्त गगन के कविता की। हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजरबद्ध न गा पाएंगे। पक्षी कह रहे हैं कि हम पंछी, हम तो खुले आसमान में आज़ादी पूर्वक खुले आसमान में उड़ने वाले पक्षी हैं, हम पिंजरे में अपना जीवन नहीं जी पाएंगे। कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएंगे। पिंजरे की जालियों से, पिंजरे की जालियों से टकरा करके हमारे कोमल कोमल सुंदर सुंदर पंख टूट जाएंगे। हम बहता जल पीने वाले मर जाएंगे भूखे प्यासे। पक्षी कह रहे हैं कि हम तो बहता हुआ पानी पीने वाले हैं, इस पिंजरे में कैद होकर के तो हमें कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा, हम भूखे प्यासे ही मर जाएंगे। हम तो बहता हुआ पानी पीने वाले हैं, अपनी इच्छा से दाना चुगने वाले पक्षी हैं। कहीं भली है कटुक निबौरी कनक कटोरी की मैदा से। यदि हमें पिंजरे में कैद करके सोने की, कनक यानी सोना, यदि पिंजरे में कैद रख करके सोने की कटोरी में खाने के लिए मैदा भी दिया जाएगा वह भी हमें अच्छा नहीं लगेगा। और पिंजरे से बाहर आज़ादी पूर्वक उड़ते हुए अपनी इच्छा से चाहे भले ही हमें नींव की कड़वी निबौरी ही क्यों ना खाने को मिले, वह भी हमें प्रिय लगेगी, अच्छी लगेगी। जबकि पिंजरे में कैद रह करके हमें सोने की कटोरी में दिया हुआ दाना या मैदा भी अच्छा नहीं लगेगा। स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले। पक्षी कह रहे हैं कि इस बंधन में, इस पिंजरे में कैद होकर के हम उड़ना भी भूल गए हैं और हम किस तरह से पेड़ की पतली डाली पर झूले, झूले का आनंद लेते थे, उस पेड़ की पतली डाली पर जो झूले का आनंद लेते थे, अब इस पिंजरे में कैद होकर के उसका केवल सपना ही देख रहे हैं। तरु मीन्स पेड़ और फुनगी यानी पतली डाली। ये चित्र में आप देख सकते हैं, ये दो पक्षी बैठे हुए हैं इस डाली पर। तो इस तरह की जो पतली डाली है उसे कहते हैं फुनगी।
ऐसे थे अरमान के उड़ते नीले नभ की सीमा पाने, लाल किरण सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने। पक्षी कह रहे हैं कि हमारे अरमान, हमारी इच्छा थी कि हम नीले आसमान के छोर तक, उसकी सीमा तक, उसके आखिरी छोर तक उड़ते और अपनी लाल लाल चोंच से, लाल किरण जैसी चोंच से आसमान में टिमटिमाने वाले तारे रूपी अनार के दानों को चुगते खाते, ऐसी उनकी इच्छा थी, ऐसा उनका अरमान था, इरादा था। होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तंती सांसों की डोरी। आगे पक्षी कह रहे हैं कि हमारी इच्छा थी कि हम क्षितिज से होड़ लगाते। क्षितिज कहते हैं बच्चों जहाँ पर धरती और आसमान मिलते हुए नजर आते हैं। यदि आप आप काफ़ी दूर देखेंगे तो काफ़ी दूर ऐसा लगेगा जैसे धरती और आसमान मिले हुए हैं। तो जहाँ पर धरती और आसमान मिलते हुए नजर आते हैं, दिखाई देते हैं, उसे कहते हैं क्षितिज। तो पक्षी कहते हैं कि हमें क्षितिज से होड़ लगानी थी, क्षितिज तक पहुंचना था उड़ते उड़ते, लेकिन या तो हम क्षितिज तक पहुंच जाते उड़ते उड़ते, या फिर उड़ते उड़ते हम थक कर चकना चूर हो जाते। आगे पक्षी कहते हैं कि नीड़ न दो चाहे टहनी का, आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। हे लोगो, हे मनुष्यो, हे इंसानों, नीड़ न दो चाहे टहनी का, हमें पेड़ की डाली पर भले ही हमें घोंसला मत बनाने दो, आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, और जो हमारा आश्रय है, बसेरा है, हमारा जो घोंसला है, उसे भी भले ही नष्ट कर दो, लेकिन हे इंसानों, हे लोगों, यदि भगवान ने हमें पंख दिए हैं तो हमें उड़ने से मत रोको, हमें पिंजरे में कैद मत करो, हमें आज़ाद रहने दो, हमें खुले आसमान में उड़ने दो, हमें पिंजरे में कैद मत करो। बच्चों, बहुत ही सुंदर कविता है हम पंछी उन्मुक्त गगन के। यदि हमें कोई कमरे में बंद कर दे या घर में ही बंद कर दे कुछ दिन के लिए, हमें कितना बुरा लगेगा, कितना गंदा लगेगा। हमें ऐसा लगेगा कि हम पता नहीं कितने वर्षों से कैद हैं, कुछ दिन में ही। तो हमें, जब हमें आज़ादी प्यारी है, हमें स्वतंत्रता प्यारी है, अपनी इच्छा अनुसार खाने की, घूमने की, आने जाने की आज़ादी है, तो हमें पक्षियों को भी पिंजरे में कैद नहीं करना चाहिए। यह इस कविता से सीख मिलती है। इस कविता से क्या सीख मिलती है, क्या शिक्षा मिलती है कि हमें पिंजरे, पक्षियों को पिंजरे में कैद नहीं करना चाहिए, पिंजरे में बंद नहीं करना चाहिए।
और इसके साथ ही साथ हमें अधिक से अधिक पेड़ पौधे लगाने चाहिए, पशु पक्षियों की रक्षा करनी चाहिए। हमें अभी गर्मियों का मौसम है तो हमें पक्षियों के लिए पेड़ की डाली पर या घर की छत पर पीने के लिए पानी रखना चाहिए, उनको चुगने के लिए, खाने के लिए दाना भी डालना चाहिए। इस तरह से हमें पर्यावरण की रक्षा करनी होगी, पशु पक्षियों की रक्षा करनी होगी। हमारे अंदर मानवता का भाव होना चाहिए पर्यावरण के प्रति, पशु पक्षियों के प्रति। तो यह इस कविता से सीख मिलती है। कवि शिवमंगल सिंह सुमन की कविता हम पंछी उन्मुक्त गगन के, बहुत ही सुंदर कविता, प्यारी कविता। यदि वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।